इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी प्ले स्टोर इस्तेमाल करते हो और आपके प्ले स्टोर में पेरेंटल कंट्रोल लगा हुआ है, यहाँ पे आप इसमें सेटिंग में जाते हो या कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो तो उसमें आपका पेरेंटल कंट्रोल ऑन है, तो इसको हम बंद कैसे करें। यहाँ पे हम इसको बिना पासवर्ड के यानी कि बिना पिन नंबर के बंद करने वाले हैं, क्योंकि हमें इसका पासवर्ड नहीं पता। तो सिंपल तरीका है, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाना है। अपने फ़ोन में सेटिंग्स खोलिए, थोड़ा बहुत आपको डिफरेंस मिलेगा, मेरे बताए गए स्टेप को अच्छे से फॉलो करें। नीचे आइए, एक एक करके आपको मिलेगा ऐप्स। आपको ऐप्स वाले ऑप्शन में आना है और मैनेज ऐप्स में आके सी ऑल ऐप्स में देखना है। यहाँ पे आपको गूगल प्ले स्टोर मिलेगा, जहाँ पे आपके सारे एप्लीकेशन होते हैं। सिंपल गूगल प्ले स्टोर को ढूंढिए, इसे ओपन करो। आपको मिलेगा यहाँ पे स्टोरेज, स्टोरेज ऑप्शन पे टच करो। आपको मिलेगा यहाँ पे क्लियर स्टोरेज या आपको मिलेगा क्लियर डाटा। चिंता ना करें, कोई फाइल आपकी अब डिलीट नहीं होगी। इस पर टच करें, क्लियर डाटा कर दीजिए या क्लियर स्टोरेज कर दीजिए और आपका पेरेंटल कंट्रोल ऑफ हो जाएगा। मैं आपको चेक कराता हूँ, मैं प्ले स्टोर को ओपन करता हूँ और इसमें जाते हैं, हम यहाँ पे सेटिंग में जाते हैं, पेरेंटल कंट्रोल में जाते हैं, तो आप देख सकते हैं ये ऑफ़ दिखा रहा है, ये हमारा ऑफ़ हो गया है पहले से ही। तो हमको पिन नंबर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी और हमारा पेरेंटल कंट्रोल ऑफ हो गया। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।